हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं ये क्यूट सी fridge magnet. है ना क्यूट? तो इसके लिए आपको चाहिए clay. मैंने ये homemade cold porcelain clay ली है। ड्रेस के लिए मैंने पर्पल clay ली है, किसी भी कलर में ले सकते हैं जो भी आप चाहें। मैंने यहाँ पर पिस्ता ग्रीन, पिंक, पर्पल तीनों कलर में बनाई हुई हैं। तो ड्रेस के लिए मैंने इसको सीज़र से कट कर लिया है एक रेक्टेंगल। आप चाहें तो कोई और clay भी ले सकते हैं। तो ये बन गया टॉवल। इसके बाद मैंने वाइट clay में थोड़ा सा ऑरेंज कलर मिक्स किया है स्किन टोन के लिए। आप चाहें तो फ्लैश टिंट भी मिक्स कर सकते हैं। और ये पियर शेप दी है हमने बॉडी के लिए। इसको टॉवल पार्ट के अंदर रखेंगे, एक बार रख कर साइज़ चेक कर लीजिए ताकि रेक्टेंगल को आप उस हिसाब से एडजस्ट कर सकें उसके साइज़ को, या फिर बॉडी की साइज़ को कम या ज़्यादा कर सकें। ये पार्ट इतना होना चाहिए कि जो रेक्टेंगल आपने टॉवल के लिए कट किया है वो उसमें ये पूरा कवर हो जाए। ऊपर से हमने थोड़ा सा पतला किया है नेक पोर्शन के लिए। एक बार रैप करके देखते हैं। ये देखिए, इस तरह से टॉवल से ये पोर्शन सारा रैप हो जाना चाहिए, नेक और थोड़ा सा एरिया उसके नीचे का वो बाहर रहेगा। और अब दो सेम साइज़ की बॉल्स बनाएं और इसको रोल करें। ये हम लेग्स बना रहे हैं। साथ साथ ही करें ताकि दोनों एक एक जैसी सेम साइज़ की बने। अब मैं एक फिंगर से इसको नीचे की तरफ से रोल करके पतला कर रही हूँ और थोड़ा सा उसके ऊपर। तो देखिएगा कितने सुंदर से पैर की शेप आती है। फुट बनाने के लिए नीचे से तिरछा कट किया है और अब देखिए इसको ज़रा सा प्रेस कर दीजिए और ये हमारी लेग रेडी हो गई है। एक बार रख कर देख लीजिए, लेंथ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि बहुत लॉन्ग हो गई है तो ऊपर से कट कर दीजिए, लग रही है कि शॉर्ट है तो और थोड़ा सा रोल कर दीजिए। सेम वे मैं दूसरी लेग को कर रही हूँ।
और दोनों को एक बार रख कर कंपेयर कर लीजिए कि बिल्कुल सेम हो, छोटी बड़ी नहीं हो गई हो या थिकनेस ज़्यादा कम ज़्यादा नहीं हो। ये मैंने पिन लिए हैं, आल पिन या फिर ज्वेलरी मेकिंग में जो पिन काम में आते हैं वो ले सकते हैं आप, कोई वायर का पीस ले सकते हैं। ग्लू लगाकर बॉडी में नीचे की तरफ इसको फिक्स कर देंगे। इससे क्या कभी भी निकलने का डर नहीं रहेगा, पकड़ और ज़्यादा मजबूत होगी। ग्लू तो हम लगा ही रहे हैं। यहाँ पर मैंने fevicryl की फैब्रिक ग्लू ली है, fevicryl की ए प्लस भी ले सकते हैं स्टिक करने के लिए। और दोनों लेग्स को फिक्स करने के बाद एक को हमने दूसरे के ऊपर इस तरह से बैंड किया है। चाहे तो आप स्ट्रेट रखिए। और ग्लू लगाकर मैं इसको स्टिक कर रही हूँ। सॉरी, मैंने फैब्रिक ग्लू ग्लू कहा था, ये ए प्लस ग्लू है जो ऑल पर्पस है। लेग्स को एडजस्ट कर दीजिए। इसके बाद बॉडी के ऊपर ग्लू लगाकर फिर टॉवल से इसको रैप कर देंगे, जो पर्पल पीस हमने रेक्टेंगल कट किया था। और देखिएगा साइड से गैप नहीं रहे, यानी जहाँ से दोनों पीसेस ओपन हैं वहाँ से भी स्टिक हो। ये हिप्स की शेप देने के लिए मैंने पीछे से प्रेस किया है। और अब बना रहे हैं हम इसका हाथ, जिससे ये, जिसको हम इस तरह से सेट करेंगे कि लगे इसने अपने टॉवल को होल्ड किया हुआ है। सेम वे आपको क्ले लेकर रोल करनी है जैसे हमने लेग्स के लिए किया था। उसको एल शेप में बेंड कर दीजिए और एक बार पहले रखकर साइज़ का अंदाज़ा लेते हैं। तो ठीक लग रहा है ये साइज़। अब ग्लू लगाकर इसको स्टिक कर देंगे और एडजस्ट कर दीजिए। आगे की तरफ से फ्लैट करके हैंड की शेप देंगे। रिस्ट की तरफ से थोड़ा सा आप प्रेस करके उसको पतला कर सकते हैं। हैंड को आगे से मैं फ्लैट कर रही हूँ। अब टूथपिक या फिर हेड पिन, ऑल पिन कुछ भी लेकर नेक में इंसर्ट कर दीजिए और फिर हम उस पर फिक्स करेंगे हेड को।
हेड के लिए पहले एक बॉल बनाइए। इसके बाद मैं इसको पियर शेप दे रही हूँ। थोड़ा सा एक्स्ट्रा लार्ज रखा है मैंने, क्योंकि जो आप ऊपर ट्रायंगुलर शेप देख रहे हैं वहाँ पर टॉवल को रैप करेंगे। इसके बाद बॉल टूल लिया है मैंने और आइज़ का इम्प्रेशन बना रही हूँ। बॉल टूल नहीं हो तो छोटे मोती से भी इस तरह से प्रेस करके आप बना सकते हैं। ब्राउन कलर की क्ले लेंगे। आइज़ के लिए चाहें तो ब्लैक भी ले सकते हैं। और छोटी छोटी सी दो बॉल्स बना रही हूँ मैं। और इसको आइज़ के लिए जो हमने कैविटी बना बनाई थी अभी, उसके अंदर ग्लू लगाकर प्लेस कर देंगे। हल्का सा प्रेस कर देंगे साथ में, बहुत थोड़ा सा ही करना है। ये cold porcelain clay ना इतनी स्मूथ होती है और इतनी फ्लेक्सिबल होती है कि इससे ये मिनिएचर्स वगैरह फिगरिन्स बनाने में ना बहुत ही मज़ा आ जाता है। अब मैंने एक छोटा सा वायर का पीस लिया है, किसी भी तरह की वायर ले सकते हैं, और यू शेप में बेंड कर रही हूँ और इसको प्रेस करेंगे स्माइल का इम्प्रेशन देने के लिए। पहले रफ क्ले में एक दो बार प्रेस करके देख लीजिए, उसके बाद ही फेस पर कीजिए। हल्की सी स्माइल है, प्यारी सी। इसके बाद नंबर है हेयर का। इसके लिए सेम ब्राउन क्ले लिए मैंने, इसको रोल किया है और एक बार प्लेस करके देखते हैं। हेड का काफ़ी पोर्शन तो जो ऊपर हम टॉवल लगाएंगे उसमें कवर हो जाएगा, थोड़े से बाल दिखाने हैं। तो मैंने एक पतली सी पट्टी बेली और उसके ऊपर नाइफ से इम्प्रेशन बना रही हूँ। फिर ग्लू लगाकर और इसको प्लेस कर देंगे। सेंटर से थोड़ा सा आगे से लिया है मैंने और ये देखिए यहाँ से पीछे तक आ जाएगा। ग्लू लगाना नहीं भूलिएगा। अभी से ही कितनी क्यूट लग रही है। अब पर्पल कलर कलर की क्ले ली है। इसमें देखिए थ्री कलर्स की क्ले से ही काम हो गया है।
इसको भी एक रेक्टेंगल कट कर लिया है। देख, आप देख सकते हैं इसमें लेंथ ज़्यादा है, विड्थ कम है, क्योंकि इसको हमें टॉवल का शेप देकर ऊपर हेड पर रैप करना है। एक साइड में जिस तरह से हेयर लिए थे उसी तरह से दूसरी साइड से ये टॉवल की स्ट्रिप आएगी। एक्स्ट्रा पोर्शन को कट कर दिया है। तो ये वन स्ट्रिप इसमें हमने स्टिक कर दी है। सेम वे दूसरी साइड से एक स्ट्रिप लाएंगे, फेविकोल लगाकर दूसरी साइड से इसको स्टिक करेंगे। लेकिन अब जब हमें स्टिक करना है तो हमें ध्यान रखना है कि हेयर वाला पोर्शन उसको छोड़कर फिर करना है, थोड़ा सा ही ओवरलैप होगा। हेयर का काफ़ी पोर्शन दिखना चाहिए, हल्का सा लास्ट वाला जो साइड है वो थोड़ी सी ओवरलैप हो। अब एक और स्ट्रिप पर्पल की कट करनी है। पूरी फिगरिन में थ्री कलर्स की clay ही यूज़ हुई है, स्किन टोन और हेयर आइज़ के लिए ब्राउन, उसमें आप चाहें तो ब्लैक ले सकते हैं, और ड्रेस के लिए अपना मनचाहा कोई सा भी कलर। एक और स्ट्रिप लगाई है जो सबसे पहले हमने लगाई थी उसी के ऊपर। और अब हेड के ऊपर फ्रिल, टॉवल की फ्रिल हम बनाने जा रहे हैं। इसको इस तरह से इकट्ठा कर दिया, नीचे की तरफ से प्रेस कर देंगे, ऊपर की तरफ से स्प्रेड रहेगा। इसको ग्लू लगाकर स्टिक कर देंगे। साथ में चाहें तो पिन से भी कर सकते हैं, पिन भी लगा दें ताकि निकलने के चांसेस बिल्कुल नहीं रहे। पिन ले सकते हैं, टूथपिक का छोटा सा पार्ट ले सकते हैं।
एडजस्ट कर दीजिए और अब हेड को हम फिक्स कर देंगे। पिन ऑलरेडी नेक में लगा हुआ है, यहाँ पर बस ग्लू लगाई है और उसके ऊपर हेड को फिक्स कर दिया है। ये देखिए ऑलमोस्ट काम हो चुका है। इसके बाद मैंने ये सॉफ्ट पेस्टल कलर्स लिए हैं और ईयरबड से ब्लश का इफ़ेक्ट दे रही हूँ चीक्स पर। रेड कलर या पिंक कलर लेकर दोनों साइड में हल्का सा लगा दीजिए। और फिर एक्रेलिक कलर से जो हमने स्माइल का इम्प्रेशन बनाया था उसमें कलर फिल कर रही हूँ मैं। टूथपिक ली है मैंने, पेंट ब्रश से भी कर सकते हैं। इसको ड्राई होने में एक दिन तक लग सकता है। उसके बाद में इसके पीछे में मैग्नेट स्टिक कीजिएगा। आई लैशेज़ और आईब्रो बनाने के लिए मार्कर पेन ले सकते हैं। और देखिए कितनी क्यूट लग रही हैं। आपको भी लग रही हूँ, मेरा काम पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को SBSTRIBE ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मेरे लिए एक हार्ट ड्रॉप करना नहीं भूलेगा। Thank you.